वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते गुर्मुख प्यारेओं तुस्सी सारे चड़ती कला छोबोगे उमीद कर दें वाहे गुरुजी यावली जेडी वीडियो है इसकर के सानुबरानी पाई क्योंकि कई वरी पंक्ति पढ़के जेडा उदा अर्थ हुंद वो गल्त काड़ जाना है वाहे गुरुजी जवें की अपा गिविक वरी गल्किती की एह है ब्रह्म ग्यान अपा इनू अपनी सोच द आप गल्किती वाहे बाणी पंक्ति नाल कीती एता चंगी अधो पता लगते की चलो ओ ओर जुडे होंगे पर उन्हानी जेडाव अर्थ दस्या वाहे ग्रुजी ओ उल्ट दास ता असी वी जदो साथी नेजर पाई असी पढ़े आते वाहे गुरुजी सानू अजीब लग आप जी पंक्ति वीचारी तो आप जी नाल की शांजि़ नीचावाँगे तो तो दुसी नेख्यों क्यों थे क्या की रहे ने माराज की समझा रहे ने थे पूरी गल जुड़ी कि थे तक तक ए ते एक बड़ी जुरूरी गाल समझान वाली कि आपा बाणी नो पढ़ की कि आपा हो और इजी लेंगविजे चिदसन भी कोशिश कर देया कि समझ आज ते कहीं लगदे कि यह किसे पर्टिकुलर नू टार्गेट कर रहे ने कोई भी जदो उस ता अर्थ जड़ा है दिचार रहे हंदेने ते कई रिकमेंट पड़े कि तुसी आगल जड़ी है क्यों कि अब भाएग्रु जी जिनने बानी नहीं पड़ी ओधी सोच किते भी जा सकती है जिनने पड़ी उनु पता है कि मारज ने सानु इत्थे की समझ आज कोशिश की ती यह जड़ी चीए कि जदो गुर्बानी अनुसार अप वीडियो अपलोड कर देया कि गुर्बानी सानु क समझा रही है तो कई ऐसे होंदे हां गुर्मुक्त जेड़े अपने मुर्ति पूजा नाल जूड़े होंदे है कोई शिवदा भक्त होता है तो कोई किसी दान गल्त पसे ले जंदे उनना नू आवे लग दे कि ए नी टू वाइग्रु जी गल आवे है कि आपा यहां किसी न वेच वाइगुरु जी ब्रहम ग्यान लिख है और गुर्बानी ओग बानी है वाइगुरु जी जेडी सच खन तो आई है सिद्धा पिलकुल वाइगुरु जी माराज मूर्ति पूजा नो खंड़न कर देने है तो सानो समझा रहे ने कि तुसी किद्धा चलना जीवन दे वेच अकाल पूरख वारे सानो समझा रहे ने तर जदो वाइगुरु जी उसानो अकाल पूरख ना जोड़ रहे ने ते जड़े मूर्ति पूजा थे होर जेडियां बख्की तरमादे विच चीजा ने वापे खंड़न हो जन दिए है क्योंकि वाइगुरु जी पिता जी इसलें खंड़न किती सी क्योंकि हर कोई इसमें फस गया जी फस ही गया ता करम कांडों में फस गया और सबसे बड़ी चीज पीता जी आह समझाना चाहरे सी कि अकाल पूरख जी ने ता इंसानी मूर्तियां बनाई है बिल्कुल जिदे कि आप वेटिया पास सारी दुनिया म इसलें इस चीज से उपर मतब सच्चाई दिखा लहीं अगरी दे दाइरे चरह के गुरूबानी दाइरे चरह के ही गल कर दें ते आओ अपा आज जिदा वी जेड़ा है विचार संजा करें एक और चीज वाई गुरूजी कि बहुता नू ए लगदा है कि गुरूबानी वि विष्णुदा है माई तक का नाम है ठीक है आप यह भी तो देखो कि लिखा क्या है आपने सिर्व यह देख लिया महादेव का नाम है पटा पंक्ती भी तो पड़ो ना तो ऐसी ही उस वीर नू गलती होगी उनने पंक्ती कुछ और तरिक्के नाल पढली तो उनना ने वाइगरु जे वह देखेवा यह जिए तो थे नाम है तो झीचला है जडा नकली एकसरदार एंड़ा है जड़ा किनी डुबिदा प्टा रणीजिए कर देखर्णनु जड़ और लेगे पांगतिया जड़ तो फड़ो दो तो बेद बेद भी तो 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 अर्बिदा उननन वे यह वीडिओ पासकता है जरे चोड़ी चोड़ी दूबिदा कर देख कर देख तो अधनी फर्ज बंदा सारे गुर्मुखा देख कि असी वीडियो पाके संगत नूँ क्लिर कर रहें जवाब देखी है जोब देखी फिए नूँ गल्थ बोल सकता है ना बट्रोग के वाईगरुजी असी चीज़ां करना साथ फर्ज है ताकि जेड़े छोटे बच्चे मानलो कोई बच्चा जिन्नों नहीं पता क्यों नखली है वाईगरुजी मानलो उन्हें वीडियो देखी ते हो पंजाब तो बहार रंदर उन्हों बहुता सिखी बारे नहीं पता कि पता ओ वाईगरुजी सारे उसी की बात मानके हमारे को वीडियो के नीचे पंगतियां लिख जाते बट उन्हें यहीं नहीं पता पंगति विच लिख्या लिख्या कि तो गुरु साहिब जी अभी समझान देने इन मुर्खा नाल नी उल्जना चाहिए इना था काम ही है बाकि यह क है कि अजय को घुञा महां जाए है साड़ा नालक नाम ल्चसमगत है र४ाई ओन से चाहिए बाकि आप जी नाल सचाई रखें आगे वह वाई गुरु जाके बावला जागत गुरू तथ सार्का ग्यान पाखेल यह पंक्ति उन्ने लिखे आए पंक्ति बैगूर जागत घसी वावला ज में तुल नाइन्टी टू है गया ओदे विच दर्ज गिये ते उसने वाह गुर सी पंक्ति वीच इस तो सानू दस्ता की शिवनु काय बट अगला जीडा वर्ड सी बावला उनी उनने पढ़िया वाई गुरू जी फिर आपा अपना फर्श समझ के कि उननों सच पता होना चाहिए वो भी कहीं काल दे डायरे विच आके काल विच ना फस जाएं तो आप असी कुकरा ने अही समझा कि उननों गुरू साहिब जी दा फर जिसने जगत के जीवों के लिए असल समझने योगय उभदेश सुनाया है भाव जो सारे जीवों को मोद का संदेशा पहुंचाता है जो सब जीवों का नाश करता माना जा रह रहा है ये शिव जी शिष्टी के मालिक उस परमात्मा के घर में जैसे एक बावला सा मस्खरा है जी के वाई गुरु जी अपा वाई गुरु जी एवले जेड़ी अपा पंक्ती चो लई है तोक लई है आप पूरी पंक्ती नहीं विचार लिए गुरु जी आप जी वी विचारना खुद अंग है गये 1292 तो इस विच वाई गुरु मादवी जिकर है तो क्यों आप पूरी ही पंक्ती विचार दे हैं कि गुरु साहिब जी सानू की कह रहे हैं जां चैकर कुलाल ब्रह्मा चतर मुख डावडा जिन बिस्व संसार राचिले जां के कर इसर बावला जगत गुरु तत सार खा ग्यान पाखिले पाप पुन जां चै डांगिया दौरे चित्र गुप्त लेखिया तरम राए प्रुली प्रतहार सो ऐसा राजा सिरी गोपाल अर्थ शुष्टी का मालिक वह प्रमात्मा एक ऐसा राजा है कि लोगों के ख्याल के अनुसार जिस ब्रह्मा ने सारा संसार पैदा किया है वाई गुरु जी आत्यान देना कि लोगों के ख्याल के अनुसार जिस ब्रह्मा ने सारा संसार पैदा किया चार मुहों वाला वेह ब्रह्मा भी उसके घर में बरतन घड़ने वाला एक कुमार ही है भाव उस परमात्मा के सामने लोगों का जाना माना ब्रह्मा भी इतनी ही हस्ती रखता है जितनी की किसी गाउं के चोधरी के सामने गाउं का गरीब कुमार इन लोगों की नजरों में तो शिव जी जगत का गुरू है जिसने जगत के जीवों के लिए असल समझने योग्य उपदेश सुनाया है भाव जो सारे जीवों को मोत का संदेश पोचाता है जो सब जीवों को नाश करता माना जा रहा है ये शिव जी शिष्टी के मालिक उस परवात्मा के घर में जैसे एक बावला सा मसकरा है राजाओं के राज महलों के दरवाजों पर चोबदार खड़े होते हैं जो राजाओं की हजूरी में जाने वालों को रोकते वे आग्या देते हैं घट घट में बसने वाले राजन प्रभू ने ऐसा नियम बनाया है कि हर एक जीव का किया अच्छा या बुरा काम उस प्रभू के महल के दर पर चोबदार है भाव हर जीव के अंदर हिड़दे घर में प्रभू बस रा है पर जीव के अपने किये अच्छे बुरे काम ही उस प्रभू से दूरी बना देते हैं जिस चित्रगुप्त का सहम हर एक जीव को लगा हुआ है वह चित्रगुप्त उसके घर में एक मुनीम जितनी हस्ती रखता है लोगों के हिसाब से परले लाने वाला धरमराज उस प्रभु के महल का एक मामुली सा दर्बान है वाहि गुरु जी फिर किसी अगले वीडियो चित्वा डिनार होर वी जुरूरी विचार सांजे जड़े करने ने वो नेक्स्ट वीडियो चिभी करांगे गुरु साहिब जी किर्पा करन तुसी सारे आप जी नाम जेड़ है वाक्तो वर जपो बंदगी करो उस अकाल पुरक दी जेड़ी है बंदगी करो वाहि गुरु जी जो गुरु साहिब जी दा उपदेश है बानी आप विचारो वाहि गुरु जी वाहि गुरुजी की फते